नमस्कार दोस्तों, रोहित है। साथियों, सत्तरवीं बीपीएससी में बहुत अधिक रिक्तियां आने की खबर सुनकर आप जोश से लबरेज हैं, लेकिन मेरे दोस्त, जोश में होश नहीं गंवाना है। जोश के अतिरेके में भी आकर आपको स्वविवेक से काम लेना है। यह जो दो महीना है यह निर्णायक साबित होगा। आगे का आने वाला तीस साल कैसा होगा उसके लिए दिशा निर्धारित करेगा, पर यह दो महीना आसान भी नहीं होगा। ऐसे भी पल आएंगे जब आपका विश्वास खुद पर से डगमगाएगा। ऐसा भी वक्त आएगा जब रातों को नींद नहीं आएगी और खुद को आप एग्जाम स्ट्रेस और एंग्जाइटी की गिरफ्त में पाएंगे। पर यह संघर्ष का पल है। संघर्ष तो सफलता का निवेश है, आपको पीछे नहीं हटना है। याद रखना कि संघर्ष की रात जितनी अंधेरी होगी, सफलता का सूरज उतना ही तेज चमकेगा। वैसे भी कहा जाता है कि वही शख्स है ताजीम के काबिल, वही शख्स है ताजीम के काबिल जिस शख्स ने हालात का रुख मोड़ दिया हो। परिस्थितियां चाहे कितनी भी विपरीत क्यों ना हो, आपको अपना संयम और धैर्य नहीं गंवाना है। आपको अपना बेस्ट एफर्ट देना है। कमर कसना पड़ेगा, खुद को तपाना पड़ेगा। याद रखिए, सोना आग में तपकर ही कुंदन बनता है, पत्थर घिसकर ही मूर्ति का रूप लेता है। जब पत्थर घिसता है तो उस पर चमक आती है और फिर वही वंदन के योग्य होता है। इतिहास रचना है तो इम्तिहान का दर्द भी सहना होगा। मैं आपसे एक कहानी शेयर करना चाहता हूं। मैं लियोन मर्चेंट की कहानी शेयर करना चाहता हूं। हां, वही लियोन मर्चेंट जिसने स्विमिंग के फील्ड में पेरिस ओलंपिक बीस चौबीस में इतिहास रच दिया है। वह पदक तालिका में अकेले एक सौ छियासी देशों के आगे खड़ा रहा। अगर आप लियोन मर्चेंट की कहानी देखेंगे तो टोक्यो ओलंपिक्स में वह छठे पायदान पर था, पदक से दूर, बहुत दूर। पर वह चैन से नहीं बैठा। ओलंपिक गोल्ड जीतने का सपना उसकी आंखों के आगे नाचता रहा और इतिहास गवाह है, उस व्यक्ति ने इतिहास रच दिया। इतिहास गवाह है कि जब भी स्विमिंग का जिक्र होगा तो लियोन मर्चेंट का जिक्र होना स्वाभाविक है। दोस्तों, सत्रह नवंबर वह ऐतिहासिक दिन साबित होगा जिसमें आप इतिहास रचेंगे। पर इस दो महीने की जर्नी के दौरान आपको काफी उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ेगा। हो सकता है कि आपका आत्मविश्वास भी डगमगा जाए, आपको ऐसा लगने लगे कि मैं नहीं कर सकता हूं या मैं नहीं कर सकती हूं। बस मेरी एक बात याद रखना कि बीपीएससी की परीक्षा पास करना माउंट एवरेस्ट की पहाड़ी चढ़ने जैसा कठिन नहीं है। यह बस एक छोटी पहाड़ी चढ़ने के समान है। बस जरूरत है तो खुद को जिद्दी बनाने की, इच्छा शक्ति को दृढ़ करने की, धुन का पक्का बनकर इस परीक्षा को पास किया जा सकता है। जब पांच फीट दो इंच की बचेंद्री पाल विश्व की सर्वोत्तम चोटी पर अपने पांव का निशान छोड़ सकती है तो यह कोई माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई नहीं है, बस एक छोटी पहाड़ी की चढ़ाई है जिसे आप आसानी से लांघ सकते हैं, जिसे आप आसानी से पार कर सकते हैं। दोस्तों, दिनकर जी, जी की ये पंक्तियां जरूर याद रखना कि जीवन उनका नहीं युधिष्ठिर जो उससे डरते हैं, जीवन उनका नहीं युधिष्ठिर जो उससे डरते हैं, वह उनका जो चरण रूप निर्भय होकर लड़ते हैं। इतिहास बहादुर लोगों की कहानियों से भरी पड़ी है, उससे प्रेरणा लेने की जरूरत है। आप बहादुरी से लड़ें, आप योद्धा की तरह लड़ें। अगर आपने योद्धा की तरह लड़ाई लड़ी और डटकर मोर्चे को संभाले रखा तो सफलता जरूर आपका वर्ण करेगी, आपका कदम चूमेगी। खूब सारी शुभकामनाएं।